Hi guys welcome to my channel explore with Asmita. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe. तो आज हम बनाने जा रहे हैं Parwal fry. ये बिहारी कुजीन का एक बहुत ही फ़ेमस डिश है। इसको आप रोटी या चावल के साथ खा सकते हैं। इसको बनाने के लिए हम लेंगे कुछ परवल, जितने आपकी फैमिली के हिसाब से हो, उसको आधे में काट लेंगे, जैसे ही आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे। और इसमें लगाने के लिए हम लेंगे मसाला लगाया जाता है, उसके लिए लेंगे दो चम्मच जीरा, जो दो चम्मच गोलकी यानी काली मिर्च, लाल मिर्च एक चम्मच और दस से बारह कलियाँ लहसुन और एक चम्मच हल्दी और स्वाद अनुसार नमक। इन सबको हम, हम मिक्सी में ले लेंगे और उसको अच्छे से पीस लेंगे। पेस्ट एकदम थिक होना चाहिए, जैसे आप ये देख रहे हैं, सो दैट वो परवल पे लग जाए। फिर उसको एक एक परवल को लेके उसको हम लोग लगा लेंगे। आप हाथ से मत लगाइएगा, चम्मच से लगाइएगा, क्योंकि हाथ से लगाने पे आपको वो बर्न करेगा, मिर्ची जो भी है वो बर्न करेगा। तो ऐसे हम लोग करके जो कट किया हुआ साइड है उस पर मसाला लगा लेंगे। फिर हम कढ़ाई को चढ़ा देंगे गैस पे और उसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। कढ़ाई को पहले गर्म करना है, उसमें फिर तेल डालना है। हम लोग इसके लिए mustard oil यूज़ करते हैं क्योंकि वो फ्लेवर इसी से आता है। और फिर तेल को बहुत अच्छे से गर्म कर लेंगे। थोड़ा ज़्यादा लेना होता है क्योंकि इसमें हाँ फ्राई करना होता है। अगर आप चाहें तो आप कम भी ले सकते हैं, आप नॉन स्टिक में यूज़ करें तो आप कम ले सकते हैं। फिर एक एक करके परवल को डाल देंगे उसमें। मैंने सात परवल लिए थे तो फर्स्ट हाफ में आ, सात डालूँगी और सेकेंड हाफ में दूसरे सात परवल डालूँगी। इसको दो तीन मिनट, तीन से चार मिनट आप फ्राई कर लीजिए जब तक वो पक जाए, पीछे से पक जाए। फिर उसको हम लोग धीरे धीरे चेक करेंगे और जैसे हमें लगे पक गया है उसको एक एक करके हम लोग पलट देंगे। पलट हाँ उसको पलट देंगे। पलटने के बाद दो तीन मिनट और फ्राई करेंगे। मसाला निकल भी सकता है थोड़ा थोड़ा, जो मसाला निकल जाए उसको बाद में स्क्रेप करके इस परवल के ऊपर आप डाल सकते हैं। इसको जलाइएगा मत और मीडियम आंच पे इसको फ्राई करिएगा। फ्राई होने के बाद उसको हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसको चावल, रोटी, दाल के साथ सर्व कर सकते हैं। दिखने में कुछ ऐसा दिखेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please do hit the like button and subscribe to my channel for more such videos.